Hello dear, welcome back to my channel. मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल spiritualty ek divine marg 11:11 में। आज आपके लिए लाई हूँ dm/df current energy इस new moon पर। देखिए, ये अगर आपके साथ रेजोनेट होती है तभी ले लेना, अगर नहीं होती है तो बिल्कुल आराम से इसे let go कर देना। अपना दिल और अपना दिमाग खोल के हमेशा एनर्जी सुना करें, चाहे मेरी हो या किसी और की हो। देखिए, इसका लोड बिल्कुल लेना नहीं है क्योंकि एनर्जी हमेशा बदलती है। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी इस टाइम कैसी है। तो उनके साथ इस वक्त, अ, क्या हो रहा है कि उन्हें बहुत सारे साइन और सिम्टम, अ, डिवाइन की तरफ से, उनके गाइड की तरफ से, स्पिरिट की तरफ से दिए जा रहे हैं, बिल्कुल पॉजिटिव वे में, कि ताकि वो अपनी जर्नी को अच्छे से पूरा कर सके, समझे इस कनेक्शन के बारे में, ताकि उनके लाइफ में कुछ ग्रोथ आए। लेकिन इस टाइम डिवाइन मस्कुलाइन है कि समझने को, को मतलब समझना ही नहीं चाहते। जैसे होता है ना, हम बोलते हैं कि अपने ही धुन में चलते जाना, बस किस इस प्रकार से, कोई फिक्र नहीं, कोई कुछ नहीं है। उन्हें ऐसा लग रहा है कि बस अब यही लाइफ है, अब मैं कुछ कर नहीं सकता, अब जो होना है वो होते रहेगा। तो इस प्रकार से वो सोच रहे इस टाइम। इस वक्त उनको डीएफ, उनको डीएफ की बहुत बातें याद आ रही है। जैसे कभी आपने उनको वार्निंग के तौर पर बताई होंगी कि, अ, ये आपके लिए अच्छा नहीं है या फिर ऐसा करूँगी तो ये हो जाएगा, तो उन्हें सारी जो वार्न की गई बातें हैं उन्हें इस टाइम समझ में आ रही है कि उसने मुझे बोला था ये आपके लिए अच्छा नहीं है और ये आज हो रहा है। तो देखिए, ये भी उन्हें समझ में आ रहा है, लेकिन वो, वो समझना नहीं चाहते। इस टाइम उनका ईगो भी बहुत ज़्यादा, अ, उनके रास्ते में आ रहा है। इस टाइम की एनर्जी बहुत पॉजिटिव है, चाहे डीएफ के लिए हो या डीएम के लिए हो, लेकिन वो है कि इसे समझना नहीं चाहते, इसे सेंस नहीं करना चाहते, डिवाइन के साइन सिम्टम को देखना नहीं चाहते, बस अपने ही धुन में चले जा रहे हैं। जैसे कि उनके साथ सब, मतलब डिवाइन ने उनके पास सब कुछ दिया है, सारे सोर्सेस है अपने अंदर, अपने अंतर आत्मा से जुड़ने के लिए, पर वो है कि जुड़ना ही नहीं चाहते इस वक्त। ऐसी उनकी, अ, current energy चल रही है। बहुत सी डीएफ उन्हें बहुत सारा लव भी सेंड कर रही है इस टाइम। उन्हें सब इंट्यूशन है डीएफ के बारे में, फिर भी वो एक लूप में चलना पसंद कर रहे हैं इस टाइम। उन्हें डीएफ का लव भी सेंस हो रहा है, लेकिन फिर भी देखिए डिवाइन फेमिनाइन इंट्यूशन उनका अच्छा होता है, लेकिन वो भी डिवाइन मस्कुलाइन है। भले ही वो अवेकन नहीं है, जर्नी को नहीं जानते, लेकिन उन्हें सेंस हो जाता है कि अगर आप उन्हें लव सेंड करते हो तो, तो इस टाइम उन्हें पता चल रहा है, लेकिन फिर भी वो पता है इग्नोर की तरह, अ, कर रहे और अब और एक लूप में घूमना पसंद कर रहे हैं। देखिए, ये उनके लिए ऐसा काम करेगा कि जितना, जितनी भी वो कोशिश करेंगे अपने दिल की सुनने की, उतना उनके लिए अच्छा होगा, वरना जितना वो भागेंगे तो नुकसान उनका ही तय है।
नुकसान तो उनका बिल्कुल होना ही है। देखिए, बहुत से डिवाइन मस्कुलाइन इस वक्त शादी, एंगेजमेंट के जैसे भी उनके बहुत ज़्यादा चांस बन रहे कि होने के चांस है कि उनके एंगेजमेंट हो सकती है या फिर शादी हो सकती है। तो उन्हें लग रहा है कि ये उनके लिए एक नई शुरुआत है, लेकिन ये उनके लिए नई शुरुआत बहुत भारी हो सकती है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं एंजल के मैसेज को इग्नोर कर रहे हैं। तो बस चलते जा रही है, क्योंकि हो सकता है कि जिसके साथ उनकी नई शुरुआत हो रही हो वो उनके लाइफ को पूरी तरह से झंड कर दे, क्योंकि वो बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अब जो हो गया तो हो गया, अब वो और मेरा और उसका अब कुछ होने वाला नहीं, इससे अच्छा तो जाने दो, मैं शादी कर लेता हूँ ताकि मैं मूव ऑन कर सकूँ। या फिर उन्हें ऐसा लग रहा है कि अगर मैं किसी से शादी करूँ तो इससे मेरी लाइफ बेटर हो जाएंगी। तो ये बहुत सारे ख्याल उनके दिमाग में इस टाइम चालू है। तो ये बहुत सारे डिवाइन मस्कुलाइन के साथ करंटली हो रहा है। अब देखिए नेक्स्ट है कि हम बात करेंगे मैरिड डिवाइन मस्कुलाइन का क्या हाल है। अब जिनकी भी शादी हो चुकी है उनका हाल तो बहुत बुरा है इस वक्त। उनके लाइफ में उन्हें बहुत सारी फाइनेंशियल नुकसान हुए हुए हैं या फिर मे भी हो सकते हैं आगे, ठीक है। जो भी डीएम मनी के लिए पागल थे, पैसों के पीछे भाग रहे थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसे को इम्पोर्टेंट दिया था। डीएफ के ऊपर उन्होंने बस मनी को चुना था, उनको टाइम ना देना, हर वक्त पैसे के पीछे भागना, और बहुत सारा उन्हें जो भी उन्होंने कलेक्ट किया था इस टाइम ऐसे मैटरिस्टिक डिवाइन मस्कुलाइन के साथ उनका बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है फाइनेंशियली, ठीक है। उनके सारे जितने भी उन्होंने जो जमा पूंजी की थी उनको मतलब उनमें बहुत सारे उनको लॉसेस हो रहे हैं और उन्हें ये पता भी चल रहा है। जो डीएम थर्ड पार्टी में थे उनके लाइफ में एक टावर मोमेंट डेफिनेटली आने वाला है या फिर आ चुका है। ये एक मुझे साइन मिला था टावर मोमेंट का। तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि मैं इस शादी में फंस गया हूँ, या फिर उन्हें ऐसा लग रहा है कि ये शादी सिर्फ मेरे लिए एक ज़िम्मेदारी है जो मुझे निभानी है। अगर मैं नहीं निभाऊंगा तो शायद मेरे परिवार का कोई अच्छे से ख्याल नहीं रख पाएगा, या फिर मैं उसे कैसे छोड़ दूँ, ये मेरी ज़िम्मेदारी है, मेरी इससे शादी हो चुकी है। वो बिल्कुल अपना थ्री डी लॉजिकल माइंड से ये सब बातें इस टाइम सोच रहे हैं, ठीक है। इस टाइम क्या हो रहा है कि उन्हें आप दोनों का जो सेपरेशन है वो इसे भूल नहीं पा रही है। बहुत मतलब बहुत कोशिश कर रहे हैं डिवाइन मस्कुलाइन भूलने की कि मैं भूल जाऊँ जो कुछ भी हुआ, लेकिन डिवाइन उनको भूलने नहीं दे रहे इस टाइम। वो अभी भी पास्ट की बातों को लेकर गिल्ट में जाते हैं, गिल्ट के एनर्जी में जाते हैं, गिल्ट क्या करते हैं। उन्हें थर्ड पार्टी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा इस वक्त। उन्हें बस ऐसा लग रहा है कि मैं बस एक रोबोट की तरह चल रहा हूँ, काम कर रहा हूँ, मेरे इमोशन इसमें इससे कनेक्ट नहीं हो रहे हैं, मुझे सुकून नाम की इस चीज़ मेरे ज़िंदगी में नहीं मिल रही है इस टाइम, ऐसी उनकी एनर्जी है। बहुत सारे डिवाइन मस्कुलाइन का ईगो भी बुरी तरह से शटर हो सकता है इस दौरान। वो बहुत कोशिश कर रहे हैं डीएफ के साथ कम्युनिकेशन करने की, लेकिन करेज नहीं जुटा पा रहे हैं। उन्होंने बहुत कोशिश की मूव ऑन करने की, लेकिन वो नहीं कर पाए। उन्हें डिवाइन करने भी नहीं देगा अगर वो सच में आपके डिवाइन मस्कुलाइन है तो। इस वक्त डिवाइन मस्कुलाइन बहुत अजीब सी सिचुएशन में है कि वो बता नहीं सकते, उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि मैं किस सिचुएशन में फंसा हूँ, और डीएफ से तो उनकी हिम्मत ही नहीं हो रही इस टाइम बात करने की। अगर वो आपसे बात भी कर रहे होंगे इस टाइम तो आपको पता चलेगा कि वो थोड़ा सा परेशान है, खुल के बात नहीं कर रहे हैं, बस हाँ ना ऐसे जवाब दे रहे हैं कि मानो ध्यान कहीं है और बात कहीं और कर रहे हो। बहुत सारे डिवाइन मस्कुलाइन इस टाइम बहुत सारे डीएफ को बहुत पॉजिटिव तरीके से याद कर रहे हैं। मानो जैसे बबल फेस में उनकी बातें होती थी, वो बोलते थे, हंसते थे, जो भी था कुछ आप दोनों का वो बहुत याद कर रहे हैं। और सेम टाइम वो गिल्ट की गिल्ट की एनर्जी में जा रहे हैं, रिग्रेट के एनर्जी में जा रहे हैं। उन्हें रिग्रेट हो रहा है कि मैंने उसके साथ अच्छा नहीं किया, मैंने ये क्या कर दिया। इस वक्त mostly divine masculine silent zone में है। देखिए, जो भी डिवाइन मस्कुलाइन इस वक्त शादी करेंगे तो शायद उनकी जो पार्टनर होगी वो बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग स्वभाव की होंगी। मतलब शक करना, ध्यान रखना, मेरी सुनो बस, अगर नहीं सुनोगे तो फिर बवाल करना, झगड़ा करना। अगर डीएम मतलब मैरिड है तो शायद उनकी जो पत्नी है, वाइफ है, वो भी बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने वाली होंगी, तो उन्हें बिल्कुल भी बांध के रखती होंगी। जैसे कि बोलते हैं ना कि कहाँ जा रहे हो, किससे बात करो, इस तरह के जो अजीबो-गरीब सवाल करती है, इस प्रकार की लेडी हो सकती है। तो वो इस टाइम आपसे मिलने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो चारों तरफ से बंधा हुआ फील कर रहे हैं, स्टक फील कर रहे हैं। उन्हें पता नहीं चल रहा चल रहा कि मैं कैसे करेज करूँ, मैं कैसे हिम्मत करूँ और मैं कैसे उससे बात करूँ, मिलूँ, मैं बताऊँ कि मेरी सिचुएशन क्या है। बहुत सारे मस्कुलाइन की एनर्जी ये है इस टाइम, ठीक है। डीएम की ज़िंदगी में बहुत सारे जजमेंट डिवाइन की तरफ से हो रहे हैं, जैसे कि डिवाइन अब जजमेंट करेंगे। डीएफ को रियलाइज़ हो रहा है कि उन्होंने क्या किया है और उनके शायद उनके और उनके साथ शायद उनके कर्मों के वजह से इस प्रकार से उनकी ज़िंदगी में बहुत सारे अप्स एंड डाउन हो रहे हैं। उन्हें रियलाइज़ हो रहा है इस बातों का। देखिए, मस्कुलाइन को इस टाइम क्या लग रहा है कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी में से, मेरे लाइफ में से कुछ इम्पोर्टेंट हिस्सा पता नहीं मैंने क्या कुछ खो दिया है, लेकिन कुछ तो मेरे हाथ से छूट रहा है या छूट रहा है या फिर छूट गया है। उन्हें एक बहुत बड़ा लॉस फील हो रहा है इस टाइम, मेंटली, फिजिकली, डीएफ के रूप में, उन्हें ऐसा लग रहा है कि मैंने बहुत कीमती चीज़ मेरे ज़िंदगी से आ, मेरी ज़िंदगी से खो गई है, मैंने उसे खो दिया है अपने हाथों से। तो इस प्रकार से भी वो बहुत ज़्यादा इस टाइम पेन में कह सकते हैं और आपको याद कर रहे हैं। लेकिन याद कर रहे हैं आपको दर्द भरी याद मुझे नहीं लगता, लेकिन वो एक पॉजिटिव वे में आपको याद कर रहे हैं। मतलब आपकी सारे बबल फेस की जो बातें थी, जो रोमांटिक, जो आप आपने एक दूसरे के साथ टाइम बिताया, तो वो उनको याद आ रहा है इस टाइम और वो मिलना भी चाहते हैं। लेकिन कुछ डार्क एनर्जी मस्कुलाइन के आजू बाजू इस टाइम बहुत ज़्यादा है, नेगेटिव एनर्जी, तो उन्हें रोक रही है आपके साथ बात करने से, कम्युनिकेशन करने से, ठीक है। तो ये थी डिवाइन मस्कुलाइन की करंट सिचुएशन। अब देखिए, ये जजमेंट वाली बात मैंने की है तो कर्मा उनको हिट तो हो रहा है, चाहे वो किसी भी रूप में हो सकता है, लेकिन डिवाइन का जजमेंट तो अभी बहुत ज़ोरों शोरों से चालू है और शायद डिवाइन मस्कुलाइन के लाइफ में आ, हो सकता है आने वाले दिनों में भी ये चलता रहेगा, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे डिवाइन फेमिनाइन की। तो सबसे पहले कि बहुत सारी डीएफ इस वक्त पावर पावरफुल एनर्जी में है। बिल्कुल इस जर्नी को उन्होंने समझ लिया है। अब वो जानती है कि सही क्या है और गलत क्या है, क्योंकि वो बिल्कुल जान चुके हैं कि उनकी वैल्यू क्या है और वो बहुत सेल्फ लव में है। करंटली ये वाले डीएफ अपने डीएम को पूरी तरह से डिवाइन पर सरेंडर कर दिया है, छोड़ दिया है, क्योंकि वो जानती है कि सब डिवाइन का प्लान है। इस टाइप की डीएफ का इंट्यूशन पावर भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और वो अपने इंट्यूशन को अच्छी तरह से समझ रही है। उन्हें पता है कि आप कब इमोशनल होना है और कब लॉजिकल होना है। इस टाइप की जो डीएफ है उनने उनकी dm/df energy भी बैलेंस हो चुकी है और उनके इनर dm/df का यूनियन भी बहुत जल्द होने वाला है या मे भी हो चुका है, ओके। और वो अपने साथ अपनी कंपनी में अपने पावर में बहुत ज़्यादा खुश फील कर रही है इस टाइम। ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। अगर आपके साथ ये रेजोनेट होती है तो बिल्कुल आप बिल्कुल सही ट्रैक पे हो, डिवाइन का आशीर्वाद आपके साथ है। तो सेकंड टाइप की डीएफ है डीएफ है जो इस वक्त बहुत सारी डीएफ के लाइफ में एंजॉय आने वाला है। शायद अब ये किसी भी प्रकार से हो सकता है, उनके डीएफ से बात हो सकती है, एकदम फ्रेंड से बात करते हैं ना उस टाइप की, ठीक है। बिल्कुल पॉजिटिव वे में आप दोनों बात कर सकते हो, या फिर आपके पुराने दोस्त के साथ आप थोड़ा सा एंजॉय कर सकते हो, उनके साथ टाइम स्पेंड कर सकते हो, आपको अच्छा लगेंगे, आपका मूड अच्छा हो, हो जाएगा। बहुत सारे डीएफ के लाइफ में सोलमेट की एंट्री कराएंगे डिवाइन।
तो उनके साथ भी आपको एक अच्छा क्वालिटी टाइम बिता सकते हैं, आपको उनके साथ अच्छा लगेगा। आ, बहुत सारे डीएफ के लाइफ में मैरिज के प्रपोजल भी आ रहे हैं और शायद इस टाइम डी डीएफ सोच रही है, तो बिल्कुल आपकी फ्री विल है, आप सोच सकते हैं, जो भी होगा डिवाइन आपके लिए अच्छा ही करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि कुछ डीएफ के साथ ये हो रहा है कि वो अपने सोल मिशन पे बिल्कुल आ, बिल्कुल मतलब एकदम एक मन लगा के काम कर रही है। उन्होंने अपने गोल सेट किए हैं और वो बिल्कुल उस पर फोकस है, बहुत ज़्यादा हार्ड हार्ड वर्क कर रही है अपने लिए। इस प्रकार की डीएफ को बिल्कुल अपने डीएम का डीएम की याद नहीं आ रही, या फिर उन्होंने अपने डीएफ को अपने दिल के अंदर बंद कर दिया है और अपना दिमाग लगा लिया है अपने मिशन पर। वो बस अपने मिशन पर एक लक्ष्य है। उन्हें पता चल गया है कि उन्हें क्या चाहिए। उन्होंने उन्होंने एक क्लियर चॉइस इस टाइम बना ली है। ये बहुत सारे डीएफ अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को भी अच्छा करने के लिए बहुत सारा फोकस अपने काम पर कर रही है, अपने गोल पर कर रही है। कुछ डीएफ के साथ ये भी हो रहा है, ये भी हो रहा है, तो ये एनर्जी भी बहुत अच्छी है, पॉजिटिव है। आप बिल्कुल अपने ज़िंदगी को ग्रो करने में लग जाओ, अच्छा रहेगा। <laughs> डिवाइन मस्कुलाइन से थोड़ा सा ध्यान हटा के तो बिल्कुल डिवाइन आपको हेल्प करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट है कि कुछ डीएफ के साथ ये भी हो रहा है कि देखिए मुझे ये ना थोड़े नए जो न्यू हमारे डीएफ है ना उसके लिए ये आगे की एनर्जी बताऊंगी। उन्हें पता चला है कि divine energy हमें हेल्प करती है, या फिर वो डिवाइन फेमिनाइन है, या फिर उनके एक डिवाइन मस्कुलाइन होते हैं, तो बहुत ज़्यादा अपने डीएम को वो डे ड्रीमिंग कर रही है। उन्हें twinflame जर्नी को लेकर भी बहुत ज़्यादा डे ड्रीम ड्रीमिंग कर रही है। उन्हें ऐसा लग रहा है कि twinflame जर्नी सिंपल सी है, लेकिन मैं आपको बता दूं डीएफ की डिवाइन फेमिनाइन बनने के लिए और डिवाइन मस्कुलाइन से मिलने के लिए, दोनों का यूनियन होने के लिए बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है और बहुत ज़्यादा पेनफुल ये जर्नी भी होती है। तो बिल्कुल भी, हालांकि हमें डिवाइन हेल्प करते हैं, लेकिन तुम सिर्फ सोचो मत, अपना हार्डवर्क करो, हाथ पर हाथ रखकर कुछ नहीं होने वाला। जब तक हम खुद के हेल्प नहीं करते तब तक भगवान भी हमारी हेल्प नहीं करता। तो डीएफ आपको सब मिलेगा, लेकिन आपको काम तो करना ही है। तो आप अपना इनर वर्क बहुत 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 अच्छे तरीके से करो। जो भी आप करते हो अपने ईश्वर को साक्षी मान के करो, आपको आपको ज़रूर मिल जाएगा उसका रिजल्ट। और आप अपनी आशा, जो एक्सपेक्टेशन है आपको अपने डिवाइन मस्कुलाइन से, जो डिज़ायर है आपकी, प्लीज़ उसे let go कर दीजिए, तभी आपके काम बनेंगे, नहीं तो फिर आप इसी में घूमते रह जाओगे, इसी लूप में, ठीक है।
अब कुछ डीएफ को, नई वाली डीएफ को एक वार्निंग मैसेज भी है, शायद ये सभी मतलब जिसके साथ रेजोनेट हो जाएगा, लेकिन मुझे ये मैसेज आया था तो मैं आपको बताऊंगी कि आ, बहुत सारे डीएफ को डीएम के तरफ से ट्रिगर आ सकता है। तो देखिए इस टाइम का जो ट्रिगर है ना वो शायद थोड़ा सा तगड़ा वाला ट्रिगर हो इस वक्त, आ, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये जो ट्रिगर है ये आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगा। आप कैसे, अगर आप इस ट्रिगर को अपनी ताकत बनाओगे तो, नहीं तो फिर आप इस पर रो रोए मतलब रोना धोना जो होता है अगर वो करोगे तो शायद आपको टाइम लगेगा फिर से वही करने में। आपको बिल्कुल भी लो एनर्जी में नहीं जाना है। अगर आपको ट्रिगर आता है तो उसे, उस ट्रिगर को बिल्कुल गौर से देखिए, उसका ऑब्जर्वेशन करें और उसमें आपके लिए क्या इश्यू सरफेस किया है इस टाइम, आपको क्या करना है, किस पर काम करना है वो देखें, ठीक है। तो ये न्यू डी डी एफ के लिए भी मुझे लग रहा है, हो सकता है किसी भी डीएफ को आए ट्रिगर तगड़ा वाला है तो शायद मिडल जर्नी वालों को भी आ जाए, या फिर किसी किसी को लास्ट भी हो सकता है, बहुत तगड़ा होने वाला है तो। तो इस ट्रिगर को बिल्कुल नेगेटिव ना लें, बिल्कुल पॉजिटिविटी में लें। आपको डिवाइन का इसमें भी मैसेज मिलेगा और आपका जो बचा कुचा जो इशू है वो भी आपको झट से पता लगेगा और आप फट से काम कर जाओगे। देखिए इस टाइम मिररिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है, चाहे आपको उनकी आपको अचानक से गुस्सा आना, पता नहीं क्यों आपको ऐसे चिड़चिड़ापन लग रहा है, आपको उनकी इंटीमेसी की भी एनर्जी पिक हो सकती है, आपको अचानक से इंटीमेट होने का मन करे, आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आए, आपको उनकी याद आए, तो ये सारे आपके डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी है जो इस टाइम आपको मिल रही है, ठीक है, आप पिक कर रहे हो। तो यही थी डीएम और डीएफ की current energy. I hope आपको कुछ हेल्प मिली होंगी, कुछ हीलिंग मिली होंगी। भगवान करे बहुत सारी डीएफ के साथ आज की एनर्जी रेजोनेट हो जाए। अगर आपके साथ रेजोनेट होती है तो प्लीज़ कमेंट में आप अपने अनुभव बिल्कुल शेयर करना, मुझे अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़ना। तो मिलती हूँ अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखना। God bless you.